पैंक्रियास क्या होता है ? Peelean pepsin and lactose .. अटिबेक्टिरियल एजेंट होता है हमारे हुमन 읏र में पाई जाती है टिक है ग्लाइकोजन क्या होता है वो Latif पैंटिभुणे यून्वर्सल होता है या तो फिर किसी दूसरे टिशू पर डायरेक ड़िफेक्ट करता है इस वीडियो में हम लोग general science के कुछ questions की बात करेंगे जो की काफी important है ससी जही की upcoming exam के लिए क्योंगी last year भी काफी questions पूछे गए थे general science से और आप लोग के भी काफी suggestions आएथ की general science पर वीडियो बनाये तो यह part 1 है और भी parts आते रहेंगे से तो आईए शुरू करते हैं part 1 को पहला जो है penicilline is obtained from penicillium notatum penicilline क्या होता है penicilline देखिए एक antibody होता है जो कि bacteria को handle करने के लिए bacterial infection को handle करने के लिए यूज किया जाता है ठीक है antibody होता है kahaan से पाया जाता है penicillium notatum से पाया जाता है ठीक है smallest bone क्या होती है उसका नाम होता है step is वो कहां पाई जाती हमारी body में वो कान में पाई जाती human ear में पाई जाती है ठीक है next one pancreas is both an endocrine and an exocrine gland ठीक है देखिए दो टाइक पी gland होती है endocrine gland होगी या तो exocrine gland होगी endocrine gland वो होती है जो कि chemical substance जो produce करती है gland वो directly हमारे blood होता है body में उसमें या तो direct वो put कर देगी उसको डाल देगी chemical substance को या तो फिर किसी दूसरे tissue पर direct effect करता है ठीक है जो भी chemical substance produce करती है ठीक है तो वो exocrine gland हो गया pancreas किया होता है Pancreas के देखिए दो main जो काम होता हो मैं आपको बताता हूँ एक तो blood sugar को रेगॉलेट करता है pancreas दूसरा हमारा digestion में काम करता है ठीक है pancreas के ये दो main काम होता है blood sugar को रेगॉलेट करना और digestion में काम करना और यह दोनो टाइप के glands होते हैं, pancreas जो होता है, endocrine gland और exocrine gland, दोनो टाइप के gland इसको बोला जाता है, ठीक है, next one, simple plants that contains no chlorophyll, कौन सा plant इसमें, chlorophyll नहीं पाया जाता है, तो वो होता है, fungi, fungi में कोई chlorophyll नहीं पाया जाता है, ठीक है, next one, bile कहां produce होता है, तो bile जो होता है, में produce होता है, ठीक है, क्यों produce होता है, क्योंकि emulsification के लिए, emulsification का मतलब यह होता है, कि जैसे, कुछ हम लोग जो भी खाना खाते हैं, जो fat हमारी body में जाता है, उसको थोड़े छोटे छोटे पार्ट में तोड़ देना, that is emulsification, वो कैसे होता है, वो liver जो bile produce करता है, तो उसस आदे effect करता है, वो, जो भी produce करता है, पैंक्रियाज या तो कोई भी gland जो भी produce करेगा, digestion system में, तो उसके लिए bile का यूज होता है, बाइल का यूज किसलिए होता है, emulsification के लिए कौन produce करता है, लीवर, ठीक है, next one, arteries, arteries क्या carry करती है, carry oxygenated blood, मतलब pure blood को, जिसमें oxygen होती है, वो carry करती है, मतलब कि, जो chamber होते हैं, हमारे heart के, उसके left side से निकलता है, ये blood, और पूरी body में circulate होता है, ठीक है, तो pure blood arteries carry करती है, except pulmonary artery, ठीक है, pulmonary artery जो होगी, वो हमारे impure blood को circulate करेगी, body में, मतलब, और जिसी तरह veins भी होती है, ठीक है, veins क्या करती है, पूरी body से blood लेती है, ये deoxygenated blood, और वो हमारे left part में, वो हमारे right part में जाता है, हाँ, right part में हमारे जो होता है, 4 chamber होते है, right left, ठीक है, तो right part में 2 chamber होते हैं, उनमें से क्या मारता है, deoxygenated blood निकलता है, ठीक है, वो काम veins करती है, artery क्या काम करती है, oxygenated blood को circulate करती है, वो हमारे left part में होता है, ठीक है, human tears, जो हमारे आशु होते हैं, वो क्या contain करते हैं, antibacterial agent होता है हमारे आशु में, ठीक है, antibacterial agent पहे जाता है, उसका क्या नाम होता है, lysogyme, lysogyme उसका नाम होता है, ठीक है, next one, agrostology is the study of grass, ठीक है, यह ऐसे छोटे-छोटे questions पूछ ले जाते हैं, वन लाइनर की वाटीज एक्रास्टोलाजी तो study of grass, grass की study जो होती गहास की उसको बोलते हैं हम लोग agrostology उसी तरह फाइकोलोजी, phycology मतलब होता है study of algae, algae की जो study करेंगे वो होजेगी phycology, next one, paleontology, paleontology मतलब study of fossils, जो fossils पाए जाते हैं, उनकी जो study होती है, उसको बोलते हैं paleontology, ठीक है, next one, pepsin and lactose in gyms, यह सब क्या होते हैं, यह हमारे digestive system के एक add-on proteins होते हैं, add-on proteins in the digestive system, pepsin and lactose, ठीक है, इसका जो pdf होगा, वो आप लोगे भी मिल जाएगा, उसका link में description में provide कर दूँगा, तो आप लोगे easy रहेगा revision के लिए भी, next one, largest organ of human body, क्या होता है skin, largest organ देखिए skin होती है, लेकिन अगर largest gland यहीं पूछ दे, तो उसका answer हो जाएगा liver, ठीक है, लीवर हमा सा blood group होता है, तो होता है O negative, universal donor होता है, O लिख दिया जाता है generally, लेकिन अगर particular आप सोड़ा deep में जाएगे, तो universal donor कौन सा blood group होता है, O negative होता है, ठीक है, universal acceptor कौन सा होता है, receiver, तो वो होता है AB positive, AB positive होता है universal acceptor, ठीक है, ATP, adenosine triphosphate synthesis, कहा पर होती है हमारी body में, mitochondria में होती है, adenosine triphosphate की synthesis, mitochondria को human body का powerhouse भी बोला जाता है, ठीक है, यह आप लोग को याद करना है कि, powerhouse किसको बोलते है हमारी human body का, तो वो होता है mitochondria, काफी बार पूछा गया हुआ है question है, और काफी easy question है, कई बार पूछा जाता है, आप लोग इसको जरूर याद रखिएगा, ठीक है, next one, glycogen क्या होता है, glycogen short term food reserve in animals, किसमें पाया जाता है, animals में पाया जाता है, ठीक है, short term food reserve के लिए, यह glycogen इसको बोलते है, estrogen क्या होता है, estrogen होता है female sex hormone, ठीक है, तो देखिए इसमें question कैसे बन सकता है, इस है कि, आप से पूछ लिया कि, इसमें से animals जिसमें food reserve करते हैं, उस जिन दो-तीन नाम मान लिए आपको इस टाइब के 4 चार नाम दे दिए गए इसलिए आपको इस सब जानना थोड़ा जरूरी है ठीक है जरनल साइंस में सब कवर होता है next one chloroplast कहां पाया जाता है यह plants में पाया जाता है chloroplast plants में पाया जाता है emulsification is done by liver ठीक है वही प्रोडियूस करते हैं उससे ही emulsification process होता है और फिर भी जितने pancreas या तो जो भी जन्रेट करें का chemical substance वह उससे एक्ट करते हैं क्योंकि surface area बढ़ जाता है fat का ठीक है next one BCG is inducted to get immunity from TB BCG क्योंकि लगा जाता है बच्चों को लगता है बच्पन में तो क्यों लगा जाता है BCG is inducted to get immunity from TB tuberculosis से immunity के लिए BCG लगा जाता है ठीक है next one plants obtained nitrogen in the form of plants में जो nitrogen आती हो किस form में आती है कहां से आती है soil से ठीक है मिट्टी से plant जिस मिट्टी में लगा रहेगा वहां से वह नाइट्रेट के form में nitrogen ले ले लेता है ठीक है next milk sugar को क्या बोलते है ये लेक्τοose, जो सुगर, मिल्क में जो सुगर पाया जाता है, फ्रूट में जो सुगर पाया जाता है तेबल सुगर, यह जो यूडुंट सको बूला जाता है विल्लो किन सब्स चैहर है और में नहीं कर दो प्रक्रान मत होगेगे स्मॉस्ट्ट्र ग्लेंड क्या होती है human body की वह थी pituitary gland अगर largest गम लिवर is smallest गैंड pituitary gland अर्लाज़ेस्ट इस्किन लाज़ेस्ट कर टिशू लाज़ेस्ट आर्गन सुरी लाज़ेस्ट आरगन क्या होता है वह है he's can do ब्लाट प्रेसर में अच्केन कॉ से विंड विंड का अचLO से विटमिन है जोकी help करता है एकंजिसे टीक हो जाए उसमें कॉन से विटमिन करता है तो Antes ठीक है next one जो हम लोग की muscle pain कभी कभी start जाती है मालीजी हम लोग ने बहुत ज्यादे exercise कर ली तो muscle pain हम लोग की start जाती है तो क्यों start जाती क्योंकि duty the formation of lactic acid हमारी body में बनना start जाता है joints पे तो उस वज़े से muscle pain हम लोग को start heart हो जाता है ठीक है right of human heart carries deh oxygenated blood वहीं मैंने बताया थे human heart में चार chamber होते है ठीक है तो जो राइट चेंबर होता है यह इसमें oxygenated blood ऊपर आता है ठीक है impure नीचे pure होके से निकलता है इधर जो होता है यह oxygenated blood होता है ठीक है यह आप लोग याद रखेगा इधर oxygenated blood इधर deoxygenated blood होता है ठीक है और यह दो कुछ receptors होते हैं human body में जो पाए जाते हैं gustatory reflectors जो की tongue में पाए जाता है जीब में यह detect करता है taste ठीक है आप लोग याद रखना है gustatory receptors taste detect करता है olifactory व्यकिन रफ्यक्री mom करने तो उन्सेण संटंग साइन कि ना विडियो क्षफराइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब क्या हो यहां सबस्क्राइब करना वूलें और बने रहें असराइब एनकल फोरम के साथ, थैंक यू फर वाचिंग दिस वीडियो